यो व्हाट्स अप गाइस, कैसे आप सभी लोग? Welcome back to another game play video. तो गाइस आज हम लोग दोबारा से खेलने जा रहे हैं minecraft. बट हाँ, उससे पहले मैं आप लोग को एक चीज क्लियर कर देता हूं कि ये वो सरप्राइज वाला वीडियो नहीं है जो कि 20 मिलियन पे आना था, लेकिन इसके जो नेक्स्ट वीडियो आने वाली है minecraft की, उसमें वो सारे के सारे सरप्राइज रिवील होने वाले हैं जो कि मैंने रेडी करे हैं पास्ट फ्यू मंथ्स में आपके लिए। तो जैसा कि आप सभी लोग को याद होगा कि कुछ दिनों पहले मैंने एक बहुत बड़ा लग्जरी मेंशन बनाया था जिसकी हर एक दीवार मैंने प्रॉपर ब्लॉक ऑफ गोल्ड की बनाई थी। इस मेंशन में एक टाइप से सोच लो कि इतना सोना है, इतना सोना है कि तुमने सोची ना होगी। <laughs> ये थोड़ा ओल्ड ट्रेंड हो गया वैसे। बाकी हाँ यार, मेंशन आप एक बारी बाहर से देखो कितना ज्यादा बढ़िया है। मुझे मालूम है मैंने लास्ट वीडियो में भी दिखाया, बट एक बारी दोबारा से देख लो। जितना बढ़िया ये बाहर से दिख रहा है उतना ही बढ़िया मैंने इसे अंदर से भी बनाने की पूरी कोशिश करी है। यहाँ पर छोटा सा किचन बनाया, जितने भी आइटम्स है सारे ऊपर लगा दिए हैं। इधर सोफा बनाया है और सोफे में एक एक पिलो बनाई है, उसके सामने टीवी है, टीवी में स्पीकर्स लगे हुए हैं। मतलब पूरी पूरी क्रिएटिविटी दिखा दी भाई यहाँ पर। जो जो मैं बना सकता था वो मैंने बना के दिखा दिया है। बाकी मैंने इसके ना यहाँ पर देखो एक बालकनी बनाई थी। तो यार देखो अपनी बालकनी से ना मुझे काफी ज्यादा बढ़िया व्यू तो मिल रहा था, बट इसमें कहीं ना कहीं मुझे थोड़ी सी ना कमी लग रही थी। मतलब ये एक फीका सा व्यू था जो कि यार हर एक नॉर्मल वर्ल्ड में किसी को भी देखने को मिल जाता है। इसीलिए मैंने सोचा कि यार इसमें ना करते हैं कुछ स्पेशल। तो आज की वाली जो वीडियो है ये भी बहुत ज्यादा स्पेशल होने वाली है, क्योंकि हम लोग बनाने वाले हैं अपने गोल्डन मेंशन की बालकनी के सामने एक बड़ा सा STATUE बनाया जाए, वो भी मेरी स्किन का। तो हमें कुछ इस तरीके का STATUE आज सामने बनाना है, वो भी एक जाइंट लेवल पे। मतलब यार कम से कम इतना बड़ा STATUE तो होना ही चाहिए। बट उसे बनाने के लिए ना हमें बहुत सारा सामान भी चाहिए होगा, क्योंकि जितनी बड़ी चीज़ है उतना ज़्यादा सामान भी उसमें लगने वाला है। तो मैंने सोचा है कि यार देखो अब अपना STATUE बना रहे हैं तो हम कपड़े पहनते हैं, तो हमें कुछ ऐसा ब्लॉक चाहिए होगा जो कि कपड़े जैसा दिखे। तो वो सिर्फ एक ही ब्लॉक है और वो है अपनी वूल। और वूल लेने के लिए मुझे चाहिए होगी बहुत सारी शीप। और मैं ऐसा बंदा हूँ ना भाई, मैंने स्टार्टिंग में फार्मिंग करी थी minecraft में, बट उसके बाद पता नहीं क्यों मैंने फार्मिंग करना छोड़ दी। मैं ना काव पालता हूँ ना शीप पालता हूँ। तो आज हमें सबसे पहले थोड़ी बहुत शीप वीप लेकर आनी है ताकि मुझे उनसे वूल मिले। फिर उन वूल में मुझे कलर करना है, क्योंकि मेरी स्किन में येलो कलर है, ब्लू कलर है, व्हाइट कलर है, ग्रे कलर है, आईज में ब्राउन कलर है, बाल भी ब्राउन है। तो बहुत टाइप की अलग अलग कलर की। एक मिनट चुप हो जाएगा, भौंके जा रहा है जब से, दो मिनट चुप होती रही है ऐसी तैसी। सॉरी सॉरी सॉरी, अरे रुक जा यार, ये रक्षा करता है यार, स्केलेटन्स को अंदर नहीं आने देता। तेरे चक्कर में फूल टूट गए सारे। अबे यार, और पूरा फ्लो खराब हो गया वाटर का। खैर ठीक है, कोई बात नहीं, प्यारा कुत्ता तू यहाँ पर बैठे रहे। हाँ तुम कहाँ पर थे मैं भूल भी गया, रुक जाओ। हाँ तो हमें ना अभी शीप को पालना पड़ेगा, बट शीप को पालने के लिए ना मेरे को एक फार्म बनाना है ताकि मुझे उससे वीट मिले। और अभी ना मेरे को एक बहुत अमेजिंग चीज़ मिली गाइस, अपने कार्टोग्राफर से मैं उससे ट्रेडिंग कर रहा था और उसने मुझे एक बैनर पैटर्न दिया है। और ये जो बैनर पैटर्न है ना, इसको मुझे इस येलो बैनर पे लगाना है। ये येलो बैनर भी मैंने बनाया ही था जस्ट।
बट इससे जो चीज़ बनने वाली है वो बहुत ज़्यादा अमेजिंग है। मुझे थोड़ा सा आयरन चाहिए होगा। आयरन वेट मेरे पास आयरन पड़ा हुआ है, ये इसको यहाँ पर डालते हैं। पता नहीं मैं ये रॉ आयरन क्यों लेकर घूम रहा था, बट ठीक है इसको इसमें डाल देते हैं। थोड़ा बहुत फूड भी है मेरे पास, उस फूड को मैं इस स्मोकर में डाल देता हूँ, ये भी अपना फटाफट से कुक हो जाएगा। Let's go. अब मैं गाइस बनाने वाला हूँ एक मस्त बैनर पैटर्न। जब तक आयरन स्मेल्ट हो रहा है मैं काम करता हूँ कि ब्लैक डाई लेकर आता हूँ, और ब्लैक डाई मुझे मिलने वाली है स्क्विड से, और स्क्विड नॉर्मली ऐसे बीच में कहीं पानी में नहीं, वो रिवर में मिलते हैं। तो सामने पानी है और इसके अंदर अपने स्क्विड चाचा भी है। फटाफट से इसकी कुटाई करके हम लोग इससे इंक सैक लेते हैं, उससे अपनी ब्लैक डाई बन जाएगी। और अपनी स्वॉर्ड कितनी ओपी है भाई, एक ही एक टकाटक पड़ रही है इन्हें, अरे बेचारे ढेर हो जा रहे हैं। मेरे पास छह इकट्ठे हो चुके हैं इंक सैक, पर मुझे बहुत सारे चाहिए होंगे क्योंकि मुझे अपने स्टैचू में भी लगानी है थोड़ी बहुत ब्लैक डाई कहीं ना कहीं। ऑल राइट गाइस, तो अभी ना फिलहाल मैं ढेर सारा इंक सैक लेकर वापस आ चुका हूं अपने गोल्डन मेंशन में, और अभी मुझे जाना है सीधा लूम टेबल पे और उसके अंदर डालना है अपना येलो बैनर। और ये है बैनर पैटर्न क्रीपर चार्ज का, जिसे लेने के लिए मैं पता नहीं कितने टाइम से तरस रहा था, और फाइनली मैंने कार्टोग्राफर को मैक्स करा और उससे मुझे मिल गया। बट हाँ, इसको बनाने से पहले मुझे एक ब्लैक डाई बना लेनी चाहिए। और अब मुझे जाना है लूम टेबल में, ब्लैक डाई रखनी है, येलो बैनर रखना है और क्रीपर चार्ज का पैटर्न रखना है। और इससे जो बैनर बन के आने वाला है ना गाइस, ये प्रॉपर मेरी स्किन से देखो कितना मस्त मैच करता है। बट ये सिर्फ बैनर के लिए मैंने नहीं करा, इससे भी एक और मस्त चीज़ मुझे बनानी है, और वो है पहले मुझे उसके लिए यार शील्ड बनानी होगी, और शील्ड बनाने के लिए मुझे चाहिए होगी क्राफ्टिंग टेबल। मैंने इसके अंदर क्राफ्टिंग टेबल नहीं बनाई, वेट ऐसा नहीं हो सकता यार, मैंने क्राफ्टिंग टेबल नहीं बनाई भाई। मैं मैंने सारा सामान ला के रख दिया, एनविल, ब्रिंग स्टैंड, छोड़ो यार मेरे को बोलना ही नहीं है, ठीक है। तो हाँ, अभी मुझे क्राफ्टिंग टेबल सबसे पहले बनानी थी। क्राफ्टिंग टेबल के लिए मुझे चाहिए होंगे सबसे पहले प्लैंक्स, एंड प्लैंक्स को मुझे रखना है यूं। ये बन गई अपनी क्राफ्टिंग टेबल, इसको रखते हैं यहाँ पर साइड में। बट इसके लिए मुझे एक आयरन चाहिए होगा सबसे पहले, जो कि स्मेल्ट हो चुका है। Let's go. तो मैं, आप लोग समझ गए होंगे मैं इसे अपनी शील्ड पे लगाने वाला हूँ। यस, पहले ना कुछ प्लैंक्स बना लेते हैं, कुछ क्या सभी को प्लैंक्स मैंने बना दिया है, और इसे यहाँ पर रखना है। देन एक यहाँ पे रखना है, ये बन गई शील्ड, और शील्ड के साथ मुझे इस बैनर पैटर्न को रख देना है, और फिर अपनी जो शील्ड है वो बिल्कुल मस्त वाली हो जाएगी एकदम। ये यहाँ रखी, ये यहाँ रखी, लेट्स गो. कितना ज़्यादा तगड़ा लग रहा है ना, बिल्कुल मैचिंग मैचिंग, सामने से देखो एकदम फुल फील आ रही है कि हाँ भाई जैसे मेरे लिए ही बना हुआ ये वाला बैनर पैटर्न शील्ड के साथ। तो गाइस आप लोग को ये मेरी स्किन के साथ ये शील्ड कैसी लग रही है मुझे कमेंट्स में जाके जरूर बताना। फिलहाल अभी धीरे धीरे बातें बातें करते करते रात होने को आ गई है, एक बारी चल के सोते हैं। नेक्स्ट डे मुझे बहुत सारी शीप पालनी है, फिर सामने अपना मस्त स्टैचू बनाना है, और कितना ज़्यादा बढ़िया लगेगा ना अपने स्टैचू के पीछे से ऐसे मून निकल कर आएगा, फिर सन निकल कर आएगा, कितना मस्त रहेगा। फिलहाल अभी सोते हैं। ओके, तो मैं सोकर उठ चुका हूँ। नेक्स्ट डे काफी ज्यादा बढ़िया सा दिन है, तो मैं इसकी बात कर रहा था, ऐसे मून निकल कर आएगा सामने से। तो मुझे ना पहले एरिया पता करना होगा कि आखिरकार कहां पर मुझे वो स्टैचू बनाना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा दूर बनाऊंगा ना तो थोड़ी सी दिक्कत है, हो सकता है कि वो दूर से रेंडर ना हो, इसलिए ना ज़्यादा दूर बनाएंगे ना ज़्यादा पास बनाएंगे, क्योंकि ज़्यादा पास बना दिया ना तो ये भी हो सकता है कि फिर बहुत ज़्यादा बड़ा होने के कारण हमें उसे यूं करके देखना पड़ रहा है तो वो भी गंदा लगेगा। मेरे हिसाब से ये वाला जो एरिया है ना बेस्ट है, यहाँ पर हम लोग अपना स्टैचू बनाने वाले हैं। शवल लेके थोड़ा बहुत ना एरिया क्लियर कर देता हूँ, क्योंकि मैं ना उसका नीचे एकदम मस्त, अरे भाई साहब इतनी इतनी छोटी सी जगह में भी वाटरफॉल बना हुआ है। Let's go. All right, तो सबसे पहले मैं क्या करने वाला हूँ ना कि जहां पर मैं अपना स्टैचू बनाऊंगा उस तरफ का एरिया एकदम अच्छे से क्लियर कर दे रहा हूँ, ताकि उसका जो बेस है वो काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट बने और उसमें कोई भी कमी ना दिखे। तो जब हम लोग उसे सामने, अरे ये पेड़ कहाँ से आ रहा है, रुक जाओ, ये पेड़ मुझे पूरा का पूरा हटाना पड़ेगा, काफ़ी ज़्यादा गंदा लग रहा है। अरे भाई तू, तेरी कोई जरूरत नहीं है यहाँ पर, मेरे पास तो हो भी है भाई, इसे पूरा उड़ा दूंगा दो सेकंड में। चलो भाई पेड़ तो हो गया रफा दफा, अब कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ पर जितने भी फ्लावर्स हैं इसको भी हटाना कोई बड़ा चैलेंज नहीं है, बस कुछ नहीं करना, मुझे पानी डालना है यूँ, ये सारे के सारे बेचारे अपने आप हट जाएंगे। जितनी भी ग्रास है बस यूं पानी डालो, और यहाँ से मुझे सीड भी कलेक्ट हो जाएगी ना। Let's go, उस सीड से मैं बहुत सारी शीप एक ही बार में ला सकता हूँ, और उन्हें खिलाने के लिए तो खैर मुझे वीट चाहिए ही होगा। ओके, तो फाइनली पूरा का पूरा एरिया एकदम मस्त क्लियर हो चुका है। अब हम लोग यहाँ पर बनाने वाले हैं अपना स्टैचू, बट जैसा कि मैंने कहा था उस स्टैचू को बनाने के लिए हमें थोड़ा बहुत सामान चाहिए होगा। और अभी अभी मैंने एक चीज़ नोटिस करी है, आप लोग ध्यान से देखोगे ना तो आपको मेरी स्किन में कहीं कहीं पर टेक्सचर्स भी नजर आएंगे। मेन सिर्फ एक येलो वूल नहीं लगा सकते, हमें उसमें टेक्सचर देने के लिए ना थोड़े अलग अलग टाइप के भी ब्लॉक्स ला के लगाने होंगे। फॉर एग्जाम्पल मुझे उसके बीच में कहीं कहीं पर कॉन्क्रीट, टेराकोटा ये सब लगाना पड़ेगा ताकि पूरी रियल लुक आए। और एक चीज़ मुझे समझ नहीं आ रही कि आखिर ऐसा कौन सा ब्लॉक होता है जो मेरी स्किन कलर से मैच करेगा, पता नहीं यार। इसमें मेरे हिसाब से कोई पीच कलर का शायद टेराकोटा होता होगा, बट वूल और कॉन्क्रीट शायद स्किन कलर के नहीं होते, तो वो उस जगह पर हो सकता है मुझे वुड लगानी पड़े। फिलहाल अभी ना मुझे बहुत सारी शीप चाहिए होंगी, क्योंकि उन्हीं शीप से हमें बहुत सारा वूल भी मिलने वाला है, और उसके लिए मुझे बनाना पड़ेगा एक छोटा सा शीप फार्म। और शीप फार्म बनाने के लिए मुझे चाहिए होंगे फेंस, ताकि शीप इधर उधर भागे ना। बट फेंस की रेसिपी क्या थी, वेट, वैसे मैं फेंस वाला क्यों बना रहा हूँ, हम लोग ट्रैप डोर वाला बनाते हैं, वो ज़्यादा बेटर रहता है। तो यहाँ से ढेर सारे ट्रैप डोर मैंने ले लिए, और प्लैंक्स बनाते हैं और ट्रैप डोर मैं यहाँ से बना लेता हूँ। Let's go, अपना काम हो जाएगा 18 ट्रैप डोर में शायद से। बाकी साइड साइड में थोड़े बहुत ब्लॉक लगा देंगे। अंदर से मैं एक काम करता हूँ, शेयर्स भी इकट्ठे कर लेता हूँ ताकि शीप को ना हमें मारना ना पड़े। डायरेक्टली मैं उनकी जो है वूल उनकी बॉडी से कट करके निकाल लूंगा, जिससे शीप मरेगी भी नहीं और फिर वो हमें बाद में और वूल देती जाएगी। अब एक चीज़ मुझे और ध्यान रखनी है कि अगर अब हम शीप फार्म बनाने ही जा रहे हैं तो शीप को खाना भी चाहिए होगा। हमारे पास खाना नहीं है, पर मेरे पास एक मस्त चीज़ है जिससे मैं कुछ ही सेकंड्स में बहुत सारा वीट इकट्ठा कर सकता हूँ। मैंने क्योंकि यार वीट फार्म भी पहले बनाया था, बाद में उसे तोड़ दिया। अब ये अपना वीट फार्म यहाँ से मुझे मिल जाएगा और इसको हटा देते हैं, बस एकदम ओके है। अब इसके अंदर मुझे बहुत सारी सीड लगानी है, फिर इस पे मुझे मारना है बोन मिल। ओ भाई साहब कितना ज़्यादा बोन मिल एक ही बार में इकट्ठा हो गया है। अब तो मुझे इतना खाना मिल जाएगा ना यहाँ से कि अपने पास स्पेस भी नहीं बचेगा इतना खाना उठाने का। वेट, सबसे पहले हमें यहाँ पर ये सीड लगानी है अच्छे से, और इन सीड पे बोन मिल मार के मुझे इन्हें पूरा ग्रो कर देना है। One two one two, all right. तो पूरे में मैंने यहाँ पर सीड्स लगा दिया है। अब इस पे मुझे बोन मिल मार के इसे पूरा ग्रो कर देना है फटाफट से। ये वाली साइड भी हो गई। चलो भाई फिलहाल फूड तो बहुत सारा इकट्ठा हो गया है। अब जल्दी से चल के हम लोग फार्म बनाते हैं और शीप को ढूंढते हैं। मेरे हिसाब से इतने सारे वीट में तो बहुत सारी शीप टेम हो जाएगी। ओके ओके ओके, तो शीप नंबर वन मुझे यहाँ पर मिल चुकी है। वेट, तू यहीं पर रुक, मैं एक काम करता हूँ, शेयर से ना डायरेक्ट पहले इसमें से वूल निकाल लेता हूँ। रुक जा, चल अब निकल यहाँ से। भाई सब भागता भागता इतनी ज़्यादा आगे तक आ गया हूँ, पर यहाँ पर सिर्फ मुझे काव दिख रही है, दूर दूर तक बस काव स्पॉन हो रही है, कहीं पर भी शीप नहीं नजर आ रही यार। कोई भी कलर की मिल जाओ भाई, मैं बाद में कलर चेंज कर लूंगा, सिर्फ और सिर्फ काव है यहाँ। मैं यार खाली पीली इतनी दूर दूर जाके ढूंढ रहा हूँ, दो तीन शीप अपने कासल के पीछे स्पॉन हो रखी है। चलो भाई चलो चलो जल्दी जल्दी आ जाओ, इनको ना पहले अंदर लेकर चलते हैं वहां पे, क्योंकि मेरे हिसाब से रात भी होने वाली है और रात होने से पहले मुझे बहुत सारी, जल्दी जल्दी ये लो खा लो खा लो, अब जल्दी जल्दी आओ। और लो भाई सब न्यू बेबी अभी के अभी आ जाएगा। आओ भाई फटाफट फटाफट। उत्तरी वो देखो कैसे भागता हुआ रहा है। ले भाई सबको खाना मिलेगा। भाई कहाँ देख रही है? हेलो हेलो फूड, हाँ आजा जल्दी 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 जल्दी। ऑल राइट गाइस, तो फाइनली मैं इन शीप को यहाँ अंदर तक लेकर आ चुका हूँ। अब फटाफट से इन्हें बस मुझे वीट खिलाते जाना है और ये धीरे धीरे मतलब तेज तेज ग्रो करते जाएंगे। बाकी मेरे पास वीट की कमी नहीं है, यहाँ पर बहुत सारे हेबेल भी सामने पड़े हैं, उधर भी कुछ ना कुछ हेबेल पड़े हुए हैं। लो भाई जल्दी जल्दी खाओ यार, क्या कर रहे हो। खैर जब तक ये खा रहे हैं तब तक मैं इनका वूल भी कट करके निकाल देता हूँ ना बाहर, ताकि इन पे नया वूल आते रहे। ऑल राइट गाइस, तो फाइनली अपने पास ढेर सारी शीप हो चुकी है। इनको खाना खिलाते खिलाते पूरी रात हो चुकी है, पर फिर भी यहाँ पर ये जो शीप है भाई इतना कम वूल दे रही है ना, मतलब मैं क्या बताऊं यार। एक शीप को भी बड़े होने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। वो वेट, सामने एक शीप के अभी बाल आए हैं, ले भाई तू भी अपना वूल दे और ये ले खा, नहीं खाएगी तू खा के देख। ओके भाई बहुत टाइम लग जाएगा इस तरीके से। मेरे हिसाब से गाइज एक विलेजर होता है शायद से शेफर्ड, वो हमें शायद से वूल देता है। मुझे पता करना होगा अंदर चल के। तुम अंदर क्यों नहीं जा रहे हो? गेट खोलो अंदर जाओ। भूत है क्या अंदर? मीन्स ज़ॉम्बी है क्या अंदर? वेट, मुझे तो नहीं लग रहा कि नीचे कोई भी ज़ॉम्बी। गोलम है भाई चारों तरफ, मैंने गोलम स्पॉन कर दिए थे क्योंकि मैं नहीं चाहता मेरे विलेजर को कोई भी दिक्कत पहुंचे। शायद से यार कोई ना कोई विलेजर तो होता होगा जो वूल ट्रेड करे, मेरे को ऐसा लग रहा है होता है, शेफर्ड होता है शायद से। वो ये देखो ये कौन सा है? हाँ यही तो शेफर्ड है, पर ये तो उल्टा हिसाब है, ये तो वूल के बदले एमरल्ड दे रहा है। पागल है क्या? रुक जा, नहीं किसी और से बात करनी पड़ेगी। आ, यहाँ पर एक आध और शेफर्ड है क्या? तू कौन है भाई? आ, ये मैसन है। शेफर्ड की शक्ल कैसी होती है? ये है गाइस, ये वाला जो विलेजर है ना, ये देखो, ये मेरे को येलो वूल दे रहा है। येलो वूल तो हमें चाहिए भी ना, तो इससे मैं बहुत सारी वूल परचेज कर, भाई साहब सिर्फ सिक्सटीन वूल में इसका पेट भर गया। अबे और चाहिए मुझे, पर्पल वूल मेरी स्किन में नहीं है, मुझे और कलर चाहिए। एक आध और शेफर्ड है ना अपने पास, रुक जाओ मैं इससे बात करता हूँ। हेलो सर, आप मेरे को शेयर्स दे रहे हो, मेरे पास इसको ग्रे वूल ट्रेड करने को नहीं है, रुक जा तू शेयर्स दे मेरे को, फेंकूंगा इसे उठा उठा के सारे। इनसे ट्रेड करके ना अपना काम काफी जल्दी हो जाएगा, इनसे हम लोग बहुत सारा वूल ले सकते हैं। अब ये मुझे बेड ट्रेड कर रहा है, अबे बेड नहीं चाहिए। ऑल राइट, मैंने इसे नेक्स्ट लेवल पे अपग्रेड तो कर दिया है और इतने सारे शेयर से मुझे दे रहा है ना जो कि मेरे किसी भी काम के नहीं है यार। अपग्रेड तो ये हो गया, बट अब मुझे ग्रीन और ऑरेंज वूल दे रहा है, आ, वो भी मेरे किसी काम नहीं आने वाली। तू देता है क्या वूल? गाइस ये वाला विलेजर ना येलो वूल दे रहा है, बट मैं इससे एक बार ही ट्रेड कर चुका हूँ और ये नेक्स्ट ट्रेड करने के लिए भी रेडी नहीं है। मैं काम करता हूँ, सो जाता हूँ और फिर नेक्स्ट डे हम लोग इससे ट्रेड करेंगे। ओके गाइस गुड मॉर्निंग, मैं सोकर उठ चुका हूँ, देखते हैं अभी मुझसे ट्रेड। अभी तो ट्रेड क्यों नहीं कर रहा है तू? येलो वूल मेरे को चाहिए, ये देने कोई राजी नहीं है यार। अभी तक शायद अपनी शीप्स तो रेडी हो गई होंगी, चल के देखते हैं। ओ वाओ, हर एक शीप में एकदम मस्त वूल आ चुका है। तो भी फटाफट से इन शीप से हम लोग वूल निकालते हैं। अभी शीप बहुत ज़्यादा हो चुके हैं मेरे हिसाब से, अब अपना काम जो है आसान हो जाएगा। थोड़ा बहुत टाइम और लगेगा वूल इकट्ठा करने में, पर बहुत जल्दी जल्दी वूल इकट्ठी हो जाएगी। अब फटाफट से इन्हें खिलाते हैं खाना ताकि शीप्स डबल हो जाएं। लेट्स गो, सबको खिला दिया जाएगा। ओके गाइस, तो फाइनली इतनी ज़्यादा देर तक इन्हें खाना खिलाने के बाद मुझे यहाँ पर से बहुत सारी शीप से वूल मिल चुका है और शायद से इतनी वूल से अपना काम हो जाएगा। आई थिंक मेरे पास अभी दो से तीन स्टैक है। वेट, मेरे पास येलो वूल तो वाले विलेजर से, हाँ तीन स्टैक, चार स्टैक हो चुके हैं भाई, मुझे पता भी नहीं चला। मैं बस इन्हें खाना खिला रहा हूँ और वूल इकट्ठी कर रहा हूँ बस। अभी मेरे हिसाब से ओके, यहाँ पर अभी क्या हो रहा है ना कि एक शीप से अगर वूल हट रहा है तो दूसरी शीप पे आ जा रहा है और हमें वो मिलता जा रहा है। यहाँ पर भी एक शीप है, बस बहुत है यार। अब बस अपने पास वूल एक टाइप से ना इनफाइनाइट हो चुका है। मैं बस यहाँ पे काटता रहूँगा और इनसे मुझे वूल मिलता रहेगा। लेट्स गो, अभी चलें, हो गया सबका, ठीक है, बाद में आ जाएंगे अगर कम पड़ेगा तो। फिलहाल अभी बहुत सारा वूल मेरे पास हो चुका है। अब बस मुझे इसे अपने हिसाब से ना कलर का करना पड़ेगा। मीन्स वो सामने एक शीप हो रहा है, इसको छोड़ो यार, इसको हम तीर मारेंगे, इसका वूल नहीं लेंगे। वो अच्छा मेरे पास एरो ही नहीं है। वेट भाई ये क्या हो गया। हाँ तो सबसे पहले ना मुझे बहुत सारी येलो वूल बनानी है और येलो वूल के लिए मुझे येलो डाई चाहिए जो कि मेरे पास पड़ी थी। और यहाँ से और येलो डाई लेकर हम लोग नीचे फेंक देते हैं ताकि जैसी वाली खत्म हो जाए हम लोग फटाफट से वाली उठा ले, वाली उठा के ये वाली फेंक लेता हूँ। ठीक है, अब इसको यहाँ पर रखते हैं। ये बन गई बहुत सारी येलो वूल, क्योंकि मैक्सिमम ना येलो वूल यूज होने वाला है। अपनी अपर बॉडी पूरी येलो है, पीछे की हैट भी येलो है, सब कुछ येलो है, तो येलो वूल हमें सबसे ज़्यादा चाहिए। ऑल राइट, तो अभी मेरे पास दो स्टैक, समझ लो तीन स्टैक येलो वूल हो चुके हैं। पर अभी दिक्कत ये आ रही है कि येलो डाई अपने पास फिनिश हो गई है, येलो डाई बनानी होगी यार। अभी ना अपने पास येलो वूल तो पूरी हो चुकी है और अगर हमें और चाहिए तो हमें कुछ नहीं करना, सनफ्लावर तोड़ के उससे येलो डाई बनानी है और अपने पास बहुत सारी शीप है, वूल उनसे मिली जाना है तो येलो वूल बन जाएगी। बट ये डार्क ग्रे वूल कैसे बनेगी मुझे समझना होगा। डार्क ग्रे डाई किस चीज़ से बनती है? मेरे पास एक ये लाइट ग्रे डाई है, अब ये पता नहीं मैंने कैसे बनाई थी, पुरानी बनाई हुई पड़ी हुई है, इसको रखते हैं। बट ये तो लाइट ग्रे वूल बन रहा है, मेरे को डार्क ग्रे क्या बोन मील से बनता है क्या? शायद बोन मील से बनता होगा। मान लो मैं यहाँ से बोन मील से ये बनाता हूँ और इस बोन मील को और इंक सैक को मिला के रखते हैं तो नहीं, वेट वेट वेट, पहले बोन मील से वाइट डाई बना, ओ नाइस, समझ आ गया मुझे। पहले बोन मील से हम लोगों ने एक डाई बना ली वाइट कलर की, एंड वाइट और ब्लैक को जब मिलाते हैं तो ग्रे कलर बनता है।
बट ये डार्क ग्रे होने वाला है, मुझे पता करना होगा। यहाँ पर रखा, यहाँ पर रखा। ओ यही तो मुझे चाहिए था, सिंपल ग्रे वूल चाहिए हमें। लेट्स गो, यही मुझे चाहिए था। नाइस, तो बहुत सारी बना लेते हैं। ऑल राइट गाइस, तो मैंने वो हर एक चीज कलेक्ट कर लिया है जो कि मुझे उस स्टैचू को बनाने के लिए चाहिए थी। वेट, एक बारी मैं आप लोग को दिखाता हूँ कि आखिरकार मैं क्या क्या अपने साथ लेकर जाने वाला हूँ उस स्टैचू को बनाने के लिए। तो मैंने यहाँ पर ढेर सारी येलो वूल ले रखी है और साथ ही येलो कॉन्क्रीट्स ले रखे हैं। अब वूल तो मैं अपनी शर्ट पे मीन्स अपनी हुडी पे लगाऊंगा, बट आपको ना यहाँ पर ऐसे स्क्वायर स्क्वायर से बहुत सारे टेक्सचर दिख रहे होंगे, वहां वहां पे मैं येलो कॉन्क्रीट को लगाने वाला हूं। मतलब एकदम सेम शेप दूंगा जैसा यहां पर दिख रहा है ना, इससे भी बेटर ही जाएगी मेरे हिसाब से, तो ऐसा मुझे लग रहा है। थोड़ी बहुत थ्री डी करने की कोशिश करेंगे। और साथ ही मैंने थोड़ी बहुत ये ग्रे वूल लिए हुए हैं, क्योंकि आप लोग को पता होगा ग्रे वूल कहां पर लगने वाला है अपनी हुडी में। आप ध्यान से देखोगे ना तो अपने जो बाल हैं वो पूरे इसमें तो ब्राउन है, बट क्या है ना कि जो ब्राउन वाली वूल है ना इसमें यार मैंने बनाई थी पर वो काफ़ी ज़्यादा ना घटिया सी लग रही है, वो कुछ ज़्यादा ही ब्राउनिश हो जा रही है। तो मैंने सोचा कि एक काम करते हैं ना, ग्रे कलर की हेयर भी रखते हैं। ब्लैक क्या और था, ज़्यादा ही ज़्यादा ही डार्क डार्क से हो रहे थे, इसलिए मैंने कहा कि ग्रे ज़्यादा बेटर रहेंगे, तो ग्रे उसके लिए हो गया। और साथ ही बहुत सारे ब्लू हैं, ब्लू तो आपको पता ही है पैंट के लिए, और सेम कॉन्क्रीट्स भी बना लिए हैं टेक्सचर के लिए। और साथ ही वाइट कलर की वूल है और कुछ स्मूथ क्वार्ट्स ब्लॉक हैं जो कि मैंने अपनी आईज के लिए लिए हैं। और ये जो वाइट वाले हैं ये अपनी हुडी में आप ध्यान से देखो यहाँ पर ना, वेट, अपनी जो हैट है ना इस हुडी की, उसके साइड साइड में बाउंड्री पे लगे हुए हैं। तो मैं सेम पूरा कोशिश करूंगा एकदम सेम बनाने की, वो भी हो गया। और ये वाइट टेराकोटा, भाई वाइट टेराकोटा कसम से असलियत में इनका नाम वाइट है, बट एक्चुअली में ना ये पूरे पिंक मतलब स्किन कलर होने वाला है एकदम। तो हाँ बस यही सारा सामान है जिससे अपना स्टैचू बन के रेडी हो जाएगा। बट मुझे ना एक चीज़ ध्यान रखनी है, मैं चाहता हूँ कि स्टैचू ना एकदम सेंटर में बने। तो वन टू थ्री ब्लॉक्स इधर हैं और one two three four blocks इधर हैं, और इनका सेंटर है ये वाला ब्लॉक। पर अपनी बॉडी का सेंटर तो दो ब्लॉक का है ना, तो वो सेंटर तो कभी हो नहीं पाएगा, हल्का सा या तो लेफ्ट जाएगा या फिर एक ब्लॉक राइट जाएगा। वैसे भी इतनी दूर से कुछ पता नहीं चलने वाला, तो कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। फटाफट से हम लोग एकदम स्ट्रेट में चलते हैं और यहाँ पर से स्टैचू बनाना हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं। तो मैं थोड़ी बहुत स्टोन ब्रिक्स लेकर आया था ताकि मैं एक सेंटर मेजर करने के लिए यहाँ पर लगा दूँ। एक ब्लॉक छोड़ देते हैं, अब इसके चारों तरफ से मैं कवर कर देता हूँ। मुझे इतना याद रखना है कि मेरे लिए सेंटर ना ये दोनों ब्लॉक हैं, ठीक है, ये दोनों ब्लॉक मेरे लिए सेंटर है। अब फटाफट से ना एक छोटा सा बेस बना देते हैं, फिर उसके बाद हम लोग सबसे पहले फुट्स बनाएंगे, फिर उसके बाद लेग बनाएंगे, फिर उसके बाद हम लोग अपर बॉडी एंड हेड और कंप्लीट। वैसे ज़्यादा हार्ड नहीं होने वाला, मुझे कुछ नहीं करना, अपनी बॉडी देखकर ही तो बनाना है। ऑल राइट, फिलहाल बेस अभी बन के रेडी हो चुका है। इसकी जो लुक है ना हम लोग बाद में एक ही बार में अच्छी कर देंगे, क्योंकि मुझे मालूम है थोड़ा बहुत अभी अजीब सा लग रहा होगा, ये जमीन पे ऐसे गंदा सा लगा दिया, इसके ऊपर क्या ही बनाएंगे। ओके, तो फटाफट से पहले हम लोग भोजन कर लेते हैं, फिर अब होगा काम स्टार्ट। लेट्स गो. तो सबसे पहले ना नीचे के बेस पे ब्लॉक लगाने के लिए मुझे यहाँ पर दो ब्लॉक लगाने पड़ेंगे। तो बूट्स बनाने के लिए ये अपने दोनों सेंटर ब्लॉक थे, तो एक वूल यहाँ, दो वूल यहाँ पर, और इधर बूट कंप्लीट। सेम ऐसे ही लेफ्ट साइड का मींस इधर से लेफ्ट साइड का कंप्लीट हो चुका है। अब देखो मुझे मालूम है थोड़ी बहुत बूट वाली लुक नहीं आ रही, पर जब इसमें से ऐसे पैंट निकलेगी ना तब ये काफ़ी ज़्यादा सही लगने वाला है। अब इसे थोड़ा सा ना मुझे ऊंचा भी करना होगा क्योंकि ये थोड़ा बहुत तो अजीब लग रहा है, मुझे मालूम है। तो यहाँ पर दो वूल लगाते हैं और इसको थोड़ा पीछे तक कंटिन्यू करते हैं ताकि जो अपने फिंगर्स होते हैं ना लेग की, वो थोड़ी बहुत आगे आती है, तो थोड़ा सा मैच जाएगा इससे। ओके गाइस, तो अभी ना अपनी स्किन में जो स्क्वायर स्क्वायर टेक्सचर आ रहा है ना, मैंने इसके थ्रू काउंट कर लिया है कि आखिरकार अपनी पैंट्स में कितने ब्लॉक लगने वाले हैं। तो इसमें टोटल नाइन ब्लॉक्स हैं इधर की तरफ में और इस तरफ में टोटल एट ब्लॉक जाने वाले हैं। तो मैं इसमें थोड़ी सी थ्री डी लुक देने वाला हूँ, इसलिए हम लोग पहले इधर एट ब्लॉक लगाते हैं। तो ये हो गया वन, मतलब कि अब हो जाएगा वन हो गया, two three four five six seven eight, wait eight हो गया। अब मुझे वाटर बकेट चाहिए होगी नीचे जाने के लिए, वरना मुँह केवल गिरेंगे तो ज़्यादा डैमेज जाएगा। अब सेम टू सेम मुझे इधर भी एट ब्लॉक लगाने हैं, फिर उसके बाद मुझे एट ब्लॉक लगाने हैं उस तरफ में, ठीक है। मतलब बीच में दो ब्लॉक का मैं गैप देने वाला हूँ। तो भी हम लोग चलते हैं यहाँ से नीचे को और यहाँ पर हम लगाते हैं एट ब्लॉक, इसको यहाँ तक ले आते हैं। ठीक है, अब यहाँ से मुझे जाना है ऊपर, one two three four five six seven eight. Okay guys, legs तो अपनी कंप्लीट हो गए हैं और काफी ज्यादा बढ़िया भी लग रहे हैं। <laughs> मजाक कर रहा हूँ, अभी कंप्लीट नहीं हुए, अभी बस ना थोड़ी सी फ्रंट साइड कंप्लीट हुई है। अब मुझे इसकी बैक साइड कंप्लीट करनी है और बैक साइड कंप्लीट करने के लिए ना गाइस वेट यार, ये क्यों लग जाता है यार बार बार गलत ब्लॉक। हाँ, तो बैक साइड कंप्लीट करने के लिए मैं यहाँ से कुछ ब्लॉक लगाने वाला हूँ नाइन की लेंथ पे और कुछ ब्लॉक मैं यहाँ से लगाने वाला हूँ नाइन की लेंथ पे, ठीक है। तो भी फटाफट से हम लोग ऊपर की तरफ में लगाना स्टार्ट करते हैं। वाला ब्लॉक मैं तोड़ देता हूँ और जब ये कंप्लीट हो जाएगा ना उसके बाद समझ लेना अपना जो फुट है वो कंप्लीट हो जाएंगे, फिर बस इस पर टेक्सचर का काम बचेगा। तो फटाफट से अभी ऊपर को ब्लॉक हम लोग लगाते हुए जाते हैं। ये हो गए, वाटर बकेट से जाना है नीचे और यहाँ पर लगाने हैं, ये भी हो गए। और बाकी ना मैं तो सोच रहा हूँ कि इसका इंटीरियर भी हम लोग बनाएंगे। ऑल राइट गाइस, तो फाइनली ये तो कंप्लीट हो चुका है। मैं आपको एक बार नीचे ले जाकर दिखाता हूँ। अब आपको थोड़ी बहुत फील आ रही होगी, हाँ भाई पैर कुछ कंप्लीट हो रहे हैं, बट अगर अभी भी फील नहीं आ रही तो थोड़ा सा और वेट करो, क्योंकि अभी इसमें थोड़ा बहुत ना फुट वगैरह का काम होना पूरा बाकी है। और ये पूरा 360 मतलब 3D बनने वाला है, ऐसा नहीं कि सिर्फ फ्रंट से देखने में अच्छा लग रहा है, पीछे से आगे से राइट लेफ्ट ऊपर नीचे कहीं से भी देखो एकदम परफेक्ट बनाऊंगा मैं इसे। बाकी अभी इतना हो चुका है। अब यहाँ पर मुझे थोड़ी बहुत ना ग्रे वूल लगानी होगी ताकि लगे कि बूट में अपने पैर जा रहे हैं। तो गाइस अभी ना मैंने बूट्स पे दोबारा से काम करा है और अब आपको देखने में लग रहा होगा कि हाँ भाई शायद से अभी पैंट्स कंप्लीट हो चुकी है। वैसे यार ये रियल वाली से बिल्कुल भी मैच नहीं हो रही क्योंकि इस कलर की वूल ही नहीं है यार गेम में, बहुत टाइप के अलग अलग ब्लॉक्स हैं पर सेम ऐसी फील ना ये वाली पेंट वाली नहीं आ रही थी। बट हाँ इसको पूरा अच्छे से बनाएंगे, अभी तो बहुत कुछ बाकी है, फाइनल नहीं है भाई। जब फाइनल हो जाएगा ना उसके बाद देखेंगे अच्छा लग रहा है नहीं, पहले इसे पूरा कंप्लीट करते हैं। तो अभी मैं ऊपर आ चुका हूँ और ऊपर से मुझे लगाना स्टार्ट करना है येलो वूल, क्योंकि ये बारी है अपनी शर्ट की। हम्म तो शर्ट बनाने के लिए ना पहले मैं लेफ्ट और राइट में दो ब्लॉक्स लगा देता हूँ, फिर हम लोग यहाँ पर एकदम मस्त येलो वूल लगाने वाले हैं। और येलो वूल ना कुछ इस तरीके से ऊपर होकर जाएगी, क्योंकि आप यहाँ से अगर ध्यान से देखोगे ना तो मेरी भी शर्ट में थोड़ा सा कपड़ा नीचे को आ रहा है, पता नहीं आपको दिख रहा होगा या नहीं, बट हाँ आ रहा है। तो ये कुछ इसी तरीके से होते हुए ऊपर को जाने वाला है। तो फटाफट से हम लोग इसे भी कंप्लीट करते हैं और एंड में हमें इसके बीच में ये वाला यूजी भी लिखना है और पीछे ऐसे क्रीपर भी बनाना है। तो तीन ब्लॉक की हाइट के बाद मुझे यहाँ से राइट टर्न लेना है, सेम वहां पर भी मुझे ऐसे ही करना है, वन टू और थ्री, उसके बाद लेफ्ट टर्न, फिर इसको ऊपर लेकर जाना है। ऑल राइट गाइस, तो फाइनली इस साइड का भी काम हो चुका है। मुझे इसके इसे एकदम बराबर रखना था, बट मैं एक ब्लॉक ऊपर आ गया हूँ, अभी ओके है। अब इसको बीच में से हम लोग पूरा फिल कर देते हैं, बट यहाँ पर दो ब्लॉक्स मुझे छोड़ने होंगे क्योंकि इधर अपना नेक आने वाला है, तो नेक के लिए सेंटर वाले दो ब्लॉक तो छोड़ने हैं। तो यही है सेंटर। फटाफट से अभी के अभी हम लोग नेक के ब्लॉक भी प्लेस कर देते हैं, पूरी फील आएगी बट जब ये पूरा का पूरा फिल हो जाएगा ना। एक बार हम लोग पहले नीचे चलते हैं और अभी इसे फिल करना स्टार्ट करते हैं सही से। ओके गाइस, तो फाइनली ये भी कंप्लीट हो चुका है। बस मुझे वाटर बकेट चाहिए यहाँ पे दो ब्लॉक्स लगाने के लिए। अब फटाफट से हम लोग वाटर को दोबारा से कलेक्ट करते हैं और जल्दी से चलते हैं नीचे को और अब देखते हैं। ओ वेट, ये वाली साइड से नहीं देखना, फ्रंट से देखना है, तभी समझ आएगा हम लोगों ने क्या कलाकारी करी है ऊपर। यार कुछ तो अजीब कर दिया कसम से, अभी तक ठीक लग रहा था बट जब से अपर बॉडी बनी है ना, ऐसे लग रहा है वो ज़्यादा लंबी बन गई। हाँ तो गाइस अभी ना मैं दोबारा से चढ़कर ऊपर आ चुका हूँ और ये वाला एरिया में मैंने थोड़े बहुत चेंजेस करे हैं और यहाँ पर ना मुझे कुछ ब्लॉक्स लगाने हैं इस तरीके से। चार ब्लॉक मैं पहले यहाँ पर लगाता हूँ और मैं क्यों टीपीपी में खेल रहा हूँ उससे भी के लिए। हाँ ठीक है, तो ये चार ब्लॉक यहाँ पर लग गए हैं और मुझे ना इधर की दो वूल तोड़नी पड़ेगी क्योंकि अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो मेरी हुडी में यहाँ पर हैट की तरफ में दो जो धागे निकलते हैं ना यहाँ से, वो भी मैंने बना रखे थे। तो ये भी मुझे यहाँ पर ऐसे कुछ इस तरीके से बनाने हैं और नीचे लग जाएगा ये ग्रे वाला ब्लॉक कुछ इस टाइप से, ताकि लगे कि इसमें भी धागे लटक रहे हैं एकदम मस्त। सेम टू सेम इधर भी करते हैं एक, और इसे फिर अब नीचे से चल के देखेंगे। अब बस फेस रह गया समझ लो, बाकी ऊपर ऊपर का काम टू डी में कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, वैसे अभी ना नीचे से देखने में भी काफी ज्यादा सही लग रहा है। अब बस हाथ बाकी रह गए हैं और मेन फेस जो है वो बाकी रह गया है, वो कंप्लीट होते ही शायद से एक फर्स्ट लुक आ जाएगी और हमें आइडिया लग जाएगा कि आखिरकार कैसा बनने वाला है ये। अब सब कुछ थ्री डी बनाया तो फेस भी थ्री डी ही बनाना पड़ेगा, इसीलिए हम लोग इसे अभी ही बनाना स्टार्ट कर देते हैं। तो ये कुछ यहाँ तक आने वाला है मेरे हिसाब से, और सेम टू सेम इस साइड पर भी हम लोग इसे यहीं तक लाएंगे। और ये वाला ब्लॉक अभी मैं तोड़ देता हूँ और शायद मुझे थोड़े ब्लॉक यहाँ पर भी लगाने होंगे, वरना नीचे से थोड़ा अंदर का पार्ट नजर आएगा भाई। हाइट तो टोटल छह ब्लॉक की जाने वाली है, बट सेंटर ब्लॉक में मुझे ये स्नो रखनी होगी ताकि टीथ वाली लुक आए। तो एक दो, दो हाइट ही हो गई, तीन चार पाँच छः। सेम टू सेम इधर भी करते हैं, एक दो तीन बराबर बन जाए बस एकदम बढ़िया सा। सेम टू सेम इधर भी, जहाँ जहाँ पर हेयर्स आएंगे ना वहाँ पे थोड़ा सा कट करना पड़ सकता है कॉन्क्रीट। और अभी ना मैंने एक छोटी सी मिस्टेक कर दी, टीथ के एक ब्लॉक ऊपर ही अपनी आईज स्टार्ट हो जानी थी, बट मैं थोड़ा सा ज़्यादा ही ब्लॉक लगाता वो ऊपर आ गया। हाँ तो ये वाले ब्लॉक पर अपनी आई का शायद से ये ब्राउन वाला पार्ट आएगा ना, नहीं नहीं इस पर नहीं आएगा, इसके राइट वाले पर आएगा। ये आगे अपनी आई और इसके राइट में मतलब ये ब्राउन वूल होगी अपनी आई बॉल और इसके राइट में हो गया जो वाइट वाला एरिया होता है। सेम टू सेम मुझे अपोजिट साइड पे भी करना है। फर्स्ट आई बॉल एंड उसके राइट साइड में ये स्मूथ क्वार्ट्स लगा देता हूँ। अब एकदम ओके है, बट इसके ऊपर हमने आईब्रो भी बनाई है, तो आईब्रो भी बनानी पड़ेगी। पानी डाल के ऊपर चलते हैं पहले। बट आईब्रो के लिए पहले पूरी स्किन कंप्लीट होना जरूरी है। स्किन होगी कंप्लीट, अब आईब्रो हम लोग एक ब्लॉक यहाँ, एक ब्लॉक यहाँ, आईब्रो भी complete. Let's go. All right guys, तो फाइनली कंप्लीट कर दिया मैंने अपने पूरे के पूरे फेस को भी। अब बस एक बारी ओ वेट, आ गई, आ गई लुक आई है भाई, इस कसम से मैं तभी एक ही बार में देखूंगा। थ्री टू वन। <laughs> भाई रुक जाओ, फेस मैच हो रहा है, सच्ची में झूठ नहीं बोलूंगा भाई, फेस मैच हो रहा है। अभी हेयर्स और हैंड्स नहीं बने हैं बस, बाकी लुक आ रही है भाई। देखो थोड़ी बहुत तो लुक आना स्टार्ट हो गई है अभी से। आईब्रो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहा है, मैंने इसलिए पूरा ब्लॉक लगा दिया, थ्री डी आईब्रो बाहर को जो निकल रही है। लेट्स गो, और फटाफट से आगे काम करते हैं। हेयर्स बनाने के लिए तो मैं प्रॉपर ग्रे वूल यूज़ करने वाला हूँ, बट हाँ ज़रूरी नहीं है कि जैसा मेरी स्किन में हेयर है सेम टू सेम हम लोग वही डिज़ाइन रखें। भाई देखो बाल कैसे भी हो सकते हैं। फिलहाल अभी हम लोग यहाँ पर पहले ना थोड़े बहुत हेयर्स नॉर्मल बनाते हैं, फिर उसके बाद थोड़ा थ्री डी देने के लिए आगे की तरफ में वूल लगाएंगे। तो पीछे की तरफ में ग्रे वूल लग गया है। अब मुझे लगाना है यहाँ पर, एक काम करते हैं, ऐसे दिखाते हैं, बाल ना बहुत नीचे से आ रहे हैं हमारे, ठीक है। थोड़ी सी स्टेयर्स टाइप लुक मैं यहाँ पर देता हूँ। वेट, यहाँ पर तो काफी सही हो गया। सेम टू सेम इधर भी करते हैं, एकदम बॉटम से टच करा के लाएंगे तभी फील आने वाली है तगड़ी। कंप्लीट तो हो गए हैं, हेयर्स भी नीचे चल के देखना पड़ेगा आखिर लुक कैसे आ रही है। ओह नाइस, जो लुक मुझे चाहिए थी सेम टू सेम वही लुक आ रही है। अब बस हैंड रह गए और बीच में मुझे अभी यूजी भी तो लिखना है यार, वो थोड़ा सा चैलेंजिंग होने वाला है। मेरे पास ऑरेंज और ग्रे कलर के कॉन्क्रीट हैं, बन तो जाएगा बट हाँ लिखना कैसे वो देखना होगा। ऑल राइट गाइस, तो अभी ना फिलहाल अगला दिन हो चुका है। लास्ट नाइट में सीधा जाके सो गया था क्योंकि अंधेरे में काम करने का मन नहीं करता। फिलहाल यहाँ पर ढेर सारी स्काफोल्डिंग बनाने वाले हैं क्योंकि इसी से सबसे ज़्यादा मस्त हेल्प होने वाली है और हम लोग ईजिली यूजी का जो लोगो है ना वो भी बना देंगे। तो पहले हम लोग इसके थ्रू चलते हैं सीधा ऊपर कुछ इस तरीके से, और हमें यहाँ पर बनाना है लोगो, और मुझे देखना होगा अच्छे से कहाँ से वो एग्जैक्टली स्टार्ट होने वाला है। तो ये वाला ब्लॉक है, इसके एक ब्लॉक ऊपर से मेरे हिसाब से जी स्टार्ट हमें करना चाहिए। तो ये वाली वूल मैं कट करता हूँ, मैं शेयर भी ले आया क्योंकि इससे बहुत तेज वूल कटता है। तो जी के लिए तो एकदम मस्त स्पेस समझ लो बन चुका है यहाँ पर, बस उसे नीचे से लाके यूं जोड़ना है और ये एकदम परफेक्ट है। इसके बीच में ना हम लोग ग्रे कॉन्क्रीट अभी के अभी भर के देख लेते हैं कि पूरी जी वाली लुक आ भी रही है या फिर हम लोग ऐसे ही ऐवें लगे पड़े हैं। वन टू थ्री, ओ वेट आ गई लुक तो आई है भाई बिल्कुल। अब सेम टू सेम हमें यहाँ पर यू के लिए भी कट करना पड़ेगा एक। ओ वेट, स्काफ फोल्डिंग टूटी भाई, पता नहीं कैसे मेरे से गलती से क्लिक हो गया होगा, ठीक है। तो अभी हमें यू के लिए कट करना है कुछ इस तरीके से। इस साइड का थोड़ा डाउन में है, उस साइड का ऊपर में है, बीच का भी एक कट कर देते हैं और ये वाला एक फुल कट करना है बस। यूजी तो हमने बहुत प्यार से बना दिया। Let's go, one two three four five, और ऊपर से भी वन टू थ्री कंप्लीट हो गया भाई। लेट्स गो. नीचे चल के एक बार देखते हैं आखिरकार कैसा देखने में लग रहा है। तो पानी डालना है, ये तोड़ना है। अब बस हैंड्स रह गए भाई, हेयर्स भी हो गए, टू डी काम कंप्लीट। ओ वेट भाई पूरी सेम लुक आ रही है अभी, नाइस। जो STATUE में चाहिए था वो धीरे धीरे बनता जा रहा है। शर्ट जब हैंड दोनों पूरे कंप्लीट हो जाएंगे ना तब इसकी जो शर्ट है ना वो भी कंप्लीट हो जाएगी, क्योंकि आधी शर्ट हमारी हैंड में कवर होने वाली है। थोड़ा थ्री डी में जा रहा है, लेग्स देखोगे ना तो थोड़े एकदम थ्री डी में, तो सेम टू सेम मुझे हैंड्स भी थ्री डी करने होंगे। तो अभी फटाफट से हम लोग ऊपर चलते हैं हैंड्स बनाने के लिए, देरी किस बात की। हम्म, तो हैंड्स बनाने के लिए मुझे एक ब्लॉक पहले यहाँ पर लगा देना चाहिए ताकि मैं यहाँ पर खड़े होके एक आइडिया लगा पाऊँ कि किस तरीके से बनने वाला है। हम्म, तो इसे बनाने की शेप तो मुझे एकदम प्रॉपर समझ आ गई है। पहले मुझे यहाँ नीचे आना पड़ेगा और बैक में कुछ ब्लॉक्स लगाते हुए ऊपर जाना है, कुछ इस तरीके से वन टू एंड यहाँ से ऊपर को जाना है। फिर जब हम लोग यू के इस लेवल पे पहुंच जाएंगे फिर हमें यहाँ से राइट घूम के वापस इसके थ्रू नीचे ब्लॉक्स को लेकर जाना है। मुझे उतरने के लिए भी <laughs> ब्लॉक्स लगाने पड़ेंगे। वेट, पानी से नीचे जाते हैं हम लोग, वो ज़्यादा बेटर रहेगा। इसको भी कट कर देता हूँ। One two three four five and six and seven, hand भी कंप्लीट हो गया। लेट्स गो गाइस. अभी ना मैंने हैंड्स तो बना दिए हैं पर पता नहीं कुछ उसमें गड़बड़ हो गई है, मुझे दिखाने का भी मन नहीं कर रहा है। खैर देख ही लो, पता नहीं ऐसी क्या चीज़ मिस हो गई जिस वजह से अजीब सी लुक आ रही है। आ, ओ वेट, मैंने हैंड्स को ऊपर से बहुत ज़्यादा पतला कर दिया और नीचे से बहुत ज़्यादा मोटे कर दिए हैंड्स। वेट यार, मुझे ऊपर जाना पड़ेगा एक और बारी। तो मुझे ना यहाँ पर भी ब्लॉक्स लगाने होंगे शायद से, तभी एक अच्छी फील आने वाली है इन हैंड्स में। तो वेट, यहाँ पर लगा दिए, नीचे भी मुझे लगाने होंगे। अभी तो मेरे हिसाब से ठीक लगना चाहिए, अपोजिट साइड पे भी कर देते हैं और फिर ना एक बारी नीचे चलकर देखते हैं कि आखिर अभी कैसी लुक आ रही है इन हैंड्स के अंदर। लेट्स गो. अब मुझे वाटर से सीधा कूदना है नीचे। थ्री टू वन, ये हमारा वाटर। अब एक बारी देखते, ओ वेट, आगे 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 भाई, वही मैं कहूँ ये क्या मैंने ऐसा छोड़ दिया। अभी मेरे हिसाब से गाइस परफेक्ट लुक आ रही है। अब मतलब कि अपने आर्म्स कंप्लीट हो गया, अब जो अपने फिंगर्स हैंड्स ये सब बनना है वो रह रहा है। बट हाँ भाई लग रहा है कि कुछ थ्री डी मॉडल बन रहा है, पर थोड़ा प्लेन प्लेन सा है, इसमें टेक्सचर बाकी है। ऑल राइट गाइस, तो फाइनली पूरे के पूरे दो घंटे बाद मैंने अपने STATUE को पूरा का पूरा कंप्लीट कर दिया है। तो आप लोग रेडी हो फाइनल लुक देखने के लिए? वैसे फाइनल लुक नहीं है ये, नाइन्टी परसेंट लुक है। Three two one let's see. तो अभी जो अपना STATUE है वो प्रॉपर थ्री डी बना है और मैंने कहा था ना जिस तरीके से मैं बना रहा हूँ एकदम परफेक्ट बनने वाला है। पूरी एकदम सही लुक आ चुकी है, बस इसमें ना टेक्सचर्स नहीं आ रहे जो मैंने कहा था। ये काफ़ी ज़्यादा ना प्लेन प्लेन सा हो रहा है ऊपर से लेकर नीचे तक, एकदम प्योर येलो है। और अब ये चारों तरफ से पूरा कंप्लीट हो चुका है। और एक बार आप लोग ये देखो, ये थोड़ा सा मैंने फिंगर्स बनाने की कोशिश करी है क्योंकि मैं नॉर्मल हाथ छोड़ रहा था ना तो वो भी काफ़ी अजीब सा लग रहा था, बट ये जो मैंने फिंगर्स बना दिए काफ़ी सही लग रही है। बैक साइड में क्रीपर का फेस बना दिया हुआ है, बेइज्जती कर रहे हैं इसकी, चुप हो। हाँ ठीक है, तो अभी ना गाइस इसके अंदर हमें देने हैं टेक्सचर्स ताकि लगे कि हाँ भाई ये कपड़े पहने हुए हैं। वैसे वूल मैंने यूज़ करके बहुत सही करा, अगर मैं नॉर्मल कॉन्क्रीट यूज़ करता ना तो शायद से इतनी अच्छी लुक नहीं आती, क्योंकि वूल ना एक लगता है कपड़े वाला मटेरियल। बट अभी टेक्सचर देने के लिए हम लोग यहाँ पर इसमें ये यूज़ करने वाले हैं कॉन्क्रीट कहीं कहीं पे। फॉर एग्जाम्पल जहाँ पर शेडो वाला पार्ट, ओ भाई इसके अंदर ज़ॉम्बीज स्पॉन हो रहे हैं। वेट, हाँ इसके अंदर पूरे में अंधेरा होगा ना तो अभी ये पूरा ज़ॉम्बी फार्म बन चुका होगा। तो अभी ना गाइस बस मुझे कहीं कहीं पर ये वूल तोड़नी है और यहाँ पे यार इसको पहले मुझे पीटना पड़ेगा। इधर भाई चल निकल यहाँ से, मेरी वूल में मत आग लगा दियो भाई, पता नहीं ऐसे आग लगती है नहीं, बट हाँ फिर भी। तो अभी मुझे ये वाला जो पार्ट है ना ये पूरा मेरे हिसाब से रिप्लेस करना चाहिए। जितना भी डार्क वाला पार्ट है जहाँ पे शेडो जाती है ना, मुझे थोड़ी सी नॉलेज है टेक्सचर की कि किस किस जगह पर मुझे ब्लॉक प्लेस करना है और कहाँ का नहीं करना। तो जितना भी डार्क वाला पार्ट है वहाँ पर बस मुझे ये लगा देना है और इसके अलावा तो सब कुछ एकदम डन है। वेट, मुझे वाटर चाहिए होगा यहाँ से नीचे जाने के लिए। लेट्स गो, यहाँ पर पानी डालते हैं और इधर यहाँ पर ये लगा देते हैं। एक बार ये टेक्सचर पूरा कंप्लीट मैं करता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ, क्योंकि इसे कंप्लीट करने में थोड़ा बहुत टाइम जाएगा। मुझे देख देख के लगाने होंगे कॉन्क्रीट्स के, मुझे कहाँ पे लगाने चाहिए कहाँ नहीं लगाने चाहिए। जैसे ये शेडो वाला पार्ट है तो यहाँ पर भी कॉन्क्रीट लगेंगे। ओके गाइस, तो फाइनली अपना स्टैचू पूरा कंप्लीट हो चुका है और अब बारी है उसकी फाइनल लुक देखने की। तो three two one let's go. रुक जाओ, ये स्टैचू नहीं है, स्टैचू पीछे है। मैं बस आपको थोड़ी अलग लुक से दिखाना चाह रहा हूं ताकि ऐसा लगे भाई दो दो ujjwal गेम में आ गए हैं। तो वो है गाइस बैकग्राउंड में स्टैचू। अभी देखने में ऐसा लग रहा है जैसे मेरे बराबर में कोई एक और ujjwal खड़ा हो, बट नहीं, वो सच्ची में एक अल्ट्रा जायंट स्टैचू बन चुका है। और मैंने कहा था ना टेक्सचर कंप्लीट होने के बाद इसकी जो लुक है वो अच्छी हो जाएगी। वैसे किसी किसी को ना ये बिना टेक्सचर के भी अच्छे लगेंगे, एकदम प्लेन अच्छा लगेगा, बट मैं ऑनेस्टली बताऊं तो मेरे को ये वाला जो है ना ये फाइनल, ये सबसे ज़्यादा बेस्ट लग रहा है। इसके अंदर अभी दो तीन चीज़ों की कमी हो सकती है, जैसे इसके बूट्स ना सही से बन नहीं रहे, मुझे समझ नहीं आ रहा है इसे कैसे बनाऊं। जैसे इसमें थोड़ा वाइट है, ग्रे है, तो मुझे कुछ उसे थोड़ा बहुत ठीक करना पड़ेगा। बट एक बार क्लोज व्यू दिखा देता हूँ आपको। ऊपर देखो कैसे आईब्रो है, कैसे हेयर्स है, पूरी हुडी पूरी पीछे से जा रही है। और जो फाइनल एंड में मैंने कॉन्क्रीट्स लगाए हैं ना, उससे तगड़ी लुक आई है भाई, उसके बिना नहीं आ रही थी। हैंड्स वगैरह तो आपको मैंने दिखाई दिए थे, बाकी बैक साइड में भी पूरा एकदम टेक्सचर कर दिया क्रीपर। अभी ना ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे सच्ची में जैसे कोई हुडी पहन रखी हो, वरना पहले पूरी प्लेन से हो रही थी। और फाइनली कंप्लीट हो चुका है। अब आप लोग मुझे कमेंट में जाके बताओ कि आपको ये कैसा लग रहा है, दस में से कितने नंबर देना चाहोगे इस स्टैचू को। और अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी हो तो आपको इस वीडियो को लाइक भी करना है। तो चलो गाइस आज के इस वाली वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी हो तो फटाफट से इस वीडियो को जाके लाइक कर देना। इस वाली वीडियो पर एम करते हैं सिक्स लाख फिफ्टी थाउजेंड लाइक के लिए, तो सभी लोग जाओ यार जल्दी से लाइक बटन दबा के गोल कंप्लीट कर दो। और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को Subscribe कर देना और मुझे कमेंट करके जरूर बताना कैसा लगा। ओके गाइस, मिलते हैं अगली वीडियो में। Good bye.